नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, ये तो आप सभी जानते होंगे कि इंग्लैंड और श्रीलंका की इन दिनों टी ट्वेंटी सीरीज चल रही है और आपको बता दें कि यहाँ पर श्रीलंका के जो हालात हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि दो टी ट्वेंटी मैच हो चुके हैं और दोनों में ही इंग्लैंड ने बहुत आसानी से श्रीलंका को हरा दिया है। दोस्तों, इंग्लैंड ने दूसरे टी ट्वेंटी में भी श्रीलंका को पाँच विकेट से हराया है, सीरीज पर कब्जा भी कर लिया। जी हाँ, इंग्लैंड ने वर्षा से बाधित दूसरे टी ट्वेंटी में श्रीलंका को पाँच विकेट से हराकर तीनों मैचों की श्रृंखला में दो जीरो की अपराजय बढ़त हासिल कर ली है। दूसरे टी ट्वेंटी में श्रीलंका ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवरों में सात विकेट पर सिर्फ और सिर्फ 111 रन ही बनाए। श्रीलंका के लिए कुशल मेंडिस ने सर्वाधिक उनतालीस रन बनाए। मेंडिस के अलावा कुशल परेरा ने 21 रन और इसुरु उदाना ने नाबाद 19 रन बनाए। इंग्लैंड की तरफ से मार्क वुड और आदिल राशिद ने दो दो व सैम करन और क्रिस जॉर्डन ने एक एक विकेट लिया। इंग्लैंड की पारी शुरू होने से पहले बारिश शुरू हो गई और बारिश रुकने के बाद इंग्लैंड को डकवर्थ लुईस नियम के आधार पर 18 ओवर में 103 रन का संशोधित लक्ष्य मिला। 103 रनों का लक्ष्य का पीछा करने उतरी इंग्लिश टीम की शुरुआत खराब रही और सातवें ओवर तक 36 के कुल स्कोर पर Jason Roy, Jonny Bairstow, David Malan और इयन मॉर्गन पवेलियन लौट गए थे। इसके बाद सैम बिलिंग्स और लियाम लिविंगस्टोन और सैम करन ने इंग्लैंड को 16.1 ओवर में 108 रन बनाकर जीत दिला दी। तो इस तरह से दोस्तों इंग्लैंड बहुत ही आसानी से इस मैच को भी हार गई और श्रीलंका को एक बार फिर से हार का मुंह देखना पड़ा है। उम्मीद करते हैं कि आने वाला मैच जरूर श्रीलंका की टीम जीतेगी, क्योंकि काफ़ी बुरी परफॉर्मेंस श्रीलंका की टीम कर रही है और इस तरह की हम श्रीलंका से एक्सपेक्टेंस और इस तरह की हम उम्मीद श्रीलंका की टीम से नहीं करते हैं। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।